मंड़े के एतिहासिक पडल मैदान में अखिल भारती विद्यार्थी परिश्य द्वारा मिसन साहशी अव्यान के अंटिकत एक कारिक्रम आयोजित किया गया जिसकी अधिकुस्ता बन मंत्री गोविन सिंग ठाकूर ने की इस अफसर पर देश के सबसे यूभा परधान एबं औरियंटल फांडेशन की संस्थाफक जबना चुहान कारिक्रम में बतार विशिश अच्थी मौसूद रही कारिक्रम को संबोधित करते हुए गोविन ठाकूर ने कहा कि छातर संगठन एबी बीपी द्वारा शुरू किया गया ये कारिक्रम अच्छी पहल है जिसका करम एहम भूमी का निभाती आए हैं उन्होंने कहा कि महिला सुसक्तिकरन के लिए परदेश सरकार भी कृत संकलब है परदेश में गुडिया हेलप लाइन शुरू की गई है जिसके माध्यम से महिलाएं अपने उपर हुए अत्यचार के बारे में सीधी सरकार को सूचित कर स सकती हैं सरकार दोरा महिला थाना भी खोले गए हैं जहां महिलाएं अपने साथ हुई अत्यचार की शिकायत दर्ज करवा सकती हैं महिलाओं को इन योजनाओं का लाब उठाने के लिए जाबरुक होना जरूरी है अखिल भारतिय विद्यार्थी पईशत के मिसंसासी अव्य की अंधिकर्ट एतिहासिक पड्ल मैदान में आयोजित कारिक्रिम के दोरान देश की यूबा पर्धान इबम ओरियंटल फांडेशन की संस्थापक जबना चुहान की बन मंत्री गोविन सिंग ठाकुर निस रहना की उन्होंने कहा कि बेटियां किसी से कम नहीं है उसके नीडर पर मजबूत बनाने हेतु ABBP द्वारा स्कूलों वो कॉलेसों में परिशिक्षन दिया जा रहा है ताकि महिलाएं समाजिक बुराईयों का डट कर मुकाबला कर सके उन्होंने कहा कि केंदर सकार द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कारिक्रम महिला ससक्तिकर की दिशा में उठाए गया एक ठोस कदम है और यहां पर विद्यार्थी परिशद के इस मिशन सहासी कारिक्रम में आने के बाद जम हमने बच्चियों को देखा कराटे युडो इसका प्रशिक्षन प्राप्त करके इस तरह से सिंघ गर्जना कर रही थी और यह शेली सी गर् मेरा सशक्ति करने के संबंदम है और विद्यार्थी परशद ने एश को एक नई दिशा दी कि देश का छात्र राष्ट भक्ति से परिपूर्ण आंदोलन का नेत्यत्व करने वाला है और एक बात जवनाजी ने कहीं बहुत अच्छी कहीं एक हम सब के सामने बहुत बड़ी चुनाती है वो चुनाती यह है कि नशे के विद्ध हमको चुनाती स्विकार करनी पड़ेगी आज हमारे प्लस बन प्लस टू के स्कूल हमारे हाई स्कूल हमारे कॉलेजिज इनके आसपास गलत तरह के लोग घूमना प्रारंब होते हैं उनको लगता है छोती उमर के बच्चे बच्या हैं किसी तरह का प्रलोग हम दे करके बहकाने का प्रियास करके नर्शे की आदब दनवाने की कोशिश करते हैं इसलिए आपकी ताकत ऐसे लोगों को अपने महब जलने अपने दाएंबाएं लगता है तो निश्चित रुप इस अपसर पर जवना चोहान ने कहा कि आज बेटियां किसी से कम नहीं है उन्होंने कहा कि आज बेटियां आसमान चुरही हैं साथ ही उन्होंने कहा कि पहले की बात कुछ और थी मगर अब महिला सुसक्तिकरण को लेकर समास में चिंतन होने लगा है साथ ही उन्होंने कहा कि चाहे केंद्र सरकार की मोदी सरकार हूँ या फिर परदेश की जैराम सरकार दोनों ही सरकारों ने महिलाओं के उठान के लिए कई योसनाई शुरू की हैं जिसके सकरात्मक परिणाम सामने आ रहे हैं जवना चोहान ने कारिक्रम में भाग ले रही चात्राओं को संबोधित करते हुए कहा कि आज अपने जीवन के लिए लक्ष निर्धारित करें उन्होंने कहा कि जो इंसान लक्ष निर्धारित कर आगे बढ़ता है वही जीवन में काम्याब होता है साथ ही उन्होंने कारिक्रम में मौजू सभी प्रति भागियों वो अतितियों से नशे के किलाव जंग सुरू करने का आवाहन किया उन्होंने कहा कि नशा ही हिंसा वो अत्ये चारों की मूल जड़ है सोचता को लेकर अपने संबोधन में जवना जोहान ने कहा कि सबसे पहले हमें अपने मन और दिमाग को सोच करना होगा तभी एक सोच भारत की कलपना समभब है अपने जीवन में सबसे पहले लक्षे निधारित करें कि आपने करना क्या है ऐसा नहीं है कि लग्यां आज कुछ नहीं कर सकती हैं लग्यां आस्मान चूरी हैं लग्यां बहुत कुछ कर सकती है सबसे पहले सोचे तो सही कि हमने करना क्या है और उस लक्षे को पाने के लिए आप लोगों को दिन राग मेहनत करनी पड़ेगी और एक दिन जरूर आएगा जिस दिन आप उस लक्षे को हासिल कर पाएंगे आप लोगों से एक और अपील करना चाहती हूँ यहाँ पे जितने भी लोग उपस्तित हैं हमने महिला शिशक्ति करन को लेकर हाली में औरेंटल फांडेशन के नाम से एक एंजियो शुरू किया है मैं आप सभी से अपील करती हूँ कि आप सभी औरेंटल फांडेशन को जॉइन करें और महिला शिशक्ति करन को लेकर हम मिलके काम करेंगे और स्मयाज में जितनी भी बुराईयां फैल रही हैं उसके लिए हम मिलके प्रयास कर सकते हैं एक और फिर से मैं अखिन वारती और विदाती परिशत का धन्यवाद करना चाहती हूँ उन्होंने मुझे यहां आने का मौका दिया और आप सभी अतिती गणों को भी बहुत बहुत स्वागत और धन्यवाद